So hello everyone, once again welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. आज हम superfast physics revision classes में लेक्चर नंबर टू रिकॉर्ड करने जा रहे हैं आपके लिए, और Topic हमारा चल रहा था विद्युत चुम्बकीय प्रेरण, Electromagnetic induction। और कल मैंने आपको क्लास में बताया कि स्वप्रेरण क्या होता है। तो स्वप्रेरण एक घटना है और स्वप्रेरकत्व क्या होता है, गुण हुआ करता है। कल स्वप्रेरण और स्वप्रेरकत्व के बारे में थोड़ी सी बात हुई थी, आज उस बात को हम आगे बढ़ाएंगे। स्वप्रेरण मैंने बताया था क्या हुआ करता है। अब स्वप्रेरण की बात जान लीजिए। <clears throat> देखिए, जब आप एक बात समझिए, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बात है। कल आपने देखा कि phi is proportional to I, तो phi is equals to L I. यहाँ पर जो एल कहलाता है ये कहलाता है कुंडली का स्वप्रेरकत्व। ओके, कुंडली का स्वप्रेरकत्व इसको बोलते हैं। अब एल की वैल्यू यदि मैं बात करूँ तो फाई अपॉन आई, और कल आपने एल की गणितीय परिभाषा भी निकाल दी कि <coughs> यदि किसी कुंडली में वन एम्पियर की धारा प्रवाहित की जाए, एक एम्पियर की धारा प्रवाहित की जाए, तो उसके साथ जो संबंधित फ्लक्स का मान होता है, फ्लक्स का गणितीय मान जो होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, एक सेकेंड, उसको हम बोलते हैं आपका स्वप्रेरकत्व। यस, तो वो जो होता है वो कुंडली का स्वप्रेरकत्व कहलाता है। अगर हम एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करें तो उसके साथ जो फ्लक्स एसोसिएट होता है उसको हम स्वप्रेरकत्व बोलते हैं। ये तो स्वप्रेरकत्व की परिभाषा आ गई, ये ठीक है। इसका इकाई क्या होती है? इसकी इकाई भाई फ्लक्स को किस में नापते हो, वेबर में, करंट को नापते हो एम्पियर में, तो फ्लक्स वेबर में और करंट एम्पियर में, तो वेबर पर एम्पियर एसआई पद्धति में इसका मात्रक होता है हेनरी, इसका मात्रक होता है हेनरी, और इसी को आप बोल सकते हो वेबर पर एम्पियर। ठीक है, अब देखिए, अब हम आगे पढ़ने वाले हैं स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल। अब हम पढ़ने वाले हैं स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल, वाहक बल, और यहीं से परिभाषा बनेगी किसकी, यहीं से परिभाषा बनेगी स्वप्रेरण की, यहीं से परिभाषा बनेगी स्वप्रेरण की। ठीक, चलिए देखिए कैसे बनेगी स्वप्रेरण की परिभाषा। आप जानते हैं कि E का मान कितना होता है, E का मान होता है d phi by D T, वो भी माइनस साइन के साथ में। मतलब प्रेरित विद्युत वाहक बल जो होता है वो फ्लक्स परिवर्तन की दर के बराबर हुआ करता है निगेटिव चिन्ह के साथ में। अब यदि स्वप्रेरकत्व की बात करते हैं, किसी स्वप्रेरक कुंडली की बात करते हैं, तो भैया स्वप्रेरक कुंडली में जो आपके पास में फाई होता है, अगर आप करंट I भेज रहे हैं तो इसके ऊपर जो फ्लक्स आता है वो कितना आता है, phi is equal to L I. ये ऊपर आपने बना रखा है, ये phi equals to L I. तो E equal to minus of D by D T और फाई का मान एल आई कर दीजिए। तो देखिए E is equals to minus बाहर है, एल बाहर ले लीजिए क्योंकि एल नियतांक होता है, केवल क्या बन गया D I by D T. बहुत ही अच्छा फॉर्मूला, आपको काफ़ी सारी बातें ये बताने वाला है formula. E is equal to minus L D I by D T, मतलब प्रेरित विद्युत वाहक बल जो है वो करंट के परिवर्तन पर निर्भर कर रहा है। जी हाँ, जो करंट के परिवर्तन है उस पर प्रेरित विद्युत वाहक बल निर्भर कर रहा है। ये देखिए E equals to L D I by D T, ठीक है ना। प्रेरित विद्युत वाहक बल जो है वो करंट के परिवर्तन पर निर्भर कर रहा है साफ साफ, क्योंकि एल तो कांस्टेंट है, नियतांक है, कुंडली का गुण है। तो ध्यान से देखिए ई समानुपाते D I by D T. और अगर करंट आप डीसी ले लो तो डीसी करंट में क्या होता है भैया, तो डीसी करंट में I one और I two equal to I, मतलब डीसी करंट कभी चेंज नहीं होती है, नो चेंज। तो डीसी करंट अगर आप लोगे तो करंट में परिवर्तन नहीं होगा, करंट में परिवर्तन नहीं होगा तो फ्लक्स में परिवर्तन नहीं होगा, और फ्लक्स में परिवर्तन नहीं होगा तो विद्युत वाहक बल नहीं बनेगा। तो डीसी करंट के लिए यदि आप बात की जाए डेल्टा आई कह लो, उसी को यहाँ पे हम लोग डी आई के नज़रिए से देखते हैं, वो कितना होगा, जीरो। करंट में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो अगर आप डीसी के लिए बात करेंगे तो डीसी के लिए डी आई का मान जीरो हो जाएगा, तो ई बराबर कितना हो जाएगा, जीरो, काय के लिए, डीसी के लिए। बट यदि करंट का बदलाव होगा तो प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा किस फॉर्मूले से, ई बराबर minus L D I by D T. ये है फॉर्मूला स्वप्रेरकत्व के पदों में विद्युत वाहक बल का। और इस अवस्था में जो विद्युत वाहक बल होगा, जो जन्म लेगा, वो कुंडली से होने वाली करंट में परिवर्तन का विरोध करेगा, क्योंकि माइनस साइन बता रहा है कि विद्युत वाहक बल विरोधी है करंट में परिवर्तन का। करंट में परिवर्तन का मतलब करंट में परिवर्तन ही विद्युत वाहक बल को जन्म दे रहा है, और यहाँ पर जो विद्युत वाहक बल जन्म ले रहा है वो करंट में परिवर्तन का विरोध करेगा। आइए थोड़ा सा इस बात को डिटेल में समझते हैं।
ये आपके पास में कोई कुंडली है, ओके, और यहाँ पर आपके पास कोई करंट आप भेज रहे हैं, ये बदलाव वाली करंट है, मतलब I T है, ये समय के साथ ये करंट बदल रही है। ओके, ये करंट कैसी करंट लगी हुई है, मान लीजिए यहाँ पे कोई आपने ट्रिगरिंग करंट लगा रखी, ट्रिगर कर रहे हैं, पहले जीरो एम्पियर थी और जीरो से बदल करके फिर आप पाँच एम्पियर में करंट को लेके आ रहे हैं इस तरीके से। ओके, ये प्लस है और ये माइनस है। तो ये देखिए करंट के बढ़ने का मैं ग्राफ दे रहा हूँ। करंट पहले क्या थी, जीरो, और करंट जीरो से बढ़ करके पाँच पे चली गई है। ये देखिए यहाँ पे करंट की वैल्यू जीरो थी, इस पॉइंट पे करंट की वैल्यू फाइव हाईएस्ट। अब जैसे ही करंट में बदलाव होगा, ये प्लस है ये माइनस है, तो करंट में बदलाव होने की वजह से एक विरोधी क्वालिटी का विद्युत वाहक बल, यहाँ पे प्लस है तो ये माइनस है, इसका उल्टा विद्युत वाहक बल कैसा सेट होगा, यहाँ पे प्लस बन जाएगा और यहाँ पे माइनस बन जाएगा। जी हाँ, जो, तो जो अपना मुख्य विद्युत क्षेत्र है वो कैसा चल रहा है, वो चल रहा है प्लस से लेके माइनस इधर की तरफ, मुख्य विद्युत क्षेत्र ये। और जो प्रेरित विद्युत क्षेत्र बन गया है, जो प्रेरित विभव बना है, उसके कारण जो विद्युत क्षेत्र डेवलप हुआ है वो किस तरफ डेवलप हुआ है, ये हुआ है। ओके, तो ये जो इसके ऊपर विद्युत वाहक बल आया है, जिसको मैंने स्मॉल ई का नाम दिया है, इसको बोलते हैं प्रेरित विद्युत वाहक बल। यह इसका पूरा नाम है स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल, क्योंकि ये कार्यक्रम खुद की कुंडली में हुआ है। और ये जो विद्युत वाहक बल है ये हमेशा लगाए गए विद्युत वाहक बल की विपरीत दिशा में उत्पन्न अपने आप को करता है, इसीलिए इसका दूसरा नाम कहलाता है निगेटिव विद्युत वाहक बल यानी ऋणात्मक विद्युत वाहक बल, ठीक ना, या विरोधी विद्युत वाहक बल। इसे विरोधी विद्युत वाहक बल भी कहते हैं, ठीक है, विरोधी विद्युत वाहक बल, तो इसे विरोधी विद्युत वाहक बल भी कहा जाता है। ये जो बैक साइड में डायरेक्शन में ईएमएफ बना है, तो E is equals to minus L D I by D T. ये किसकी परिभाषा चल रही है? ये चल रही है स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल की परिभाषा। अब इतना पढ़ने के बाद आती है स्वप्रेरण की परिभाषा क्या है। अब बनती है स्वप्रेरण की परिभाषा। स्वप्रेरण क्या है? तो स्वप्रेरण क्या है, देखिए भैया, ये कुंडली है। अगर किसी कुंडली से, अगर किसी कुंडली से फ्लक्स में परिवर्तन कराया जाता है तो, या बदलती हुई धारा भेजी जाती है तो, उस कुंडली में लगाए गए विद्युत वाहक बल की विपरीत दिशा में, भैया लगाया गया विद्युत वाहक बल बड़ा ई है, ये प्लस है ये माइनस है, उस कुंडली में लगाए गए विद्युत वाहक बल की विपरीत दिशा में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। लगाया गया विद्युत वाहक बल की पोलरिटी क्या है? प्लस और माइनस। जो उत्पन्न हुआ है प्रेरित विद्युत वाहक बल, उसकी पोलरिटी क्या है? प्लस और माइनस। ये विरोधी विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, विपरीत दिशा में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। इस घटना को बोलते हैं स्वप्रेरण। जी हाँ, ये घटना कहलाती है स्वप्रेरण, इंग्लिश में बोलते हैं सेल्फ इंडक्शन। ओके, खुद की कुंडली में विपरीत दिशा में ईएमएफ यानी विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाना कहलाता है स्वप्रेरण। और कुंडली का ये गुण जो मैंने पहले बताया था, कुंडली के गुण को बोलते हैं स्वप्रेरकत्व। तो स्वप्रेरण घटना है, स्वप्रेरण की कोई इकाई नहीं है, स्वप्रेरण का कोई फॉर्मूला नहीं है। किसका फॉर्मूला है? स्वप्रेरकत्व का फॉर्मूला है, क्योंकि गुण का नाम होता है स्वप्रेरकत्व। स्वप्रेरकत्व को हम लोग हेनरी में नापते हैं, तो उसका फॉर्मूला मैं आपको दे पाऊंगा। घटना का क्या फॉर्मूला दोगे? नहीं दोगे। बुद्धिमत्ता का कोई फॉर्मूला नहीं है, आपके अंक नापे जा सकते हैं, आपकी बुद्धिमत्ता नहीं नापी जा सकती, क्योंकि बुद्धिमत्ता तो गुण है ना भाई। तो ये कहलाता है स्वप्रेरकत्व, इस कुंडली का गुण कहलाता है। आइए एक और परिभाषा स्वप्रेरकत्व की बना लेते हैं, क्योंकि हमने पढ़ लिया है कि विरोधी विद्युत वाहक बल बराबर minus E minus L D I by D T, ये आपने पढ़ लिया। अब देखिए, अगर हम D I by D T को कितना ले लें, वन एम्पियर पर सेकेंड, वन एम्पियर पर सेकेंड, तो ई का मान किसके इक्वल हो जाएगा? माइनस एल के, या एल का मान किसके इक्वल हो जाएगा? माइनस ई के। क्यों? क्योंकि भैया D I by D T का मान कितना रख दिया यहाँ पे? वन। छत्रपाल आ रहा समझ में भाई?
Yes sir.
तो एल का मान निकालना है हमको, ई का मान, ई का मान बराबर हो गया माइनस एल, एल बराबर माइनस ई। कब? जब हमने D I by D T one ampere प्रति सेकंड। तो क्या फॉर्मूला बनेगी, क्या परिभाषा बनेगी? अगर किसी कुंडली में जाती हुई धारा में बदलाव एक एम्पियर पर सेकेंड का है, या इसको बोल सकते हो धारा परिवर्तन की दर। अगर किसी कुंडली से बहने वाली धारा परिवर्तन की दर एक एम्पियर प्रति सेकेंड है तो उस कुंडली के ऊपर प्रेरित होने वाले विद्युत वाहक बल की मात्रा को, गणितीय मात्रा को क्या बोलेंगे? उस कुंडली का स्वप्रेरकत्व या स्वप्रेरण गुणांक। कुछ किताबों में स्वप्रेरकत्व चलता है और कुछ किताबों में स्वप्रेरण गुणांक चलता है। <coughs> ठीक है, तो ये बन गई परिभाषा। एक बार फिर से बोलूंगा, अगर किसी कुंडली से बहने वाली धारा में परिवर्तन की दर एक एम्पियर पर प्रति सेकंड है तो धारा परिवर्तन की दर एक एम्पियर प्रति सेकंड होने पर उस कुंडली से जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है विरोधी, उस विद्युत वाहक बल के गणितीय मान को क्या बोलते हैं हम? उस कुंडली का स्वप्रेरकत्व बोलते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है E equal to minus L D I by D T. अभी तक हमने दो फॉर्मूले पढ़ लिए बच्चों, एक पढ़ा हमने करंट में परिवर्तन के दृष्टिकोण से, एक हमने पढ़ा एक हमने पढ़ा flux equal to phi equal to L I. तो हमने स्वप्रेरण के दो फॉर्मूले, दो डेफिनेशन, दो परिभाषाएं बनाई। एक इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके नीचे वाले का पहला दिशा कल बन, पहली परिभाषा कल बनाई थी, आज दूसरी परिभाषा देख ली, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ एक और फॉर्मूला अभी तक पढ़ चुके हैं जो फैराडे का नियम था, E is equal to minus of D phi by D T. Note कर लीजिए तीनों चीज़ें। अब आगे बढ़ेंगे। अब इतना होने के बाद हमको स्वप्रेरण गुणांक निकालना है। ठीक है, डन, क्लियर अच्छे से?
Yes sir.
Okay, चलिए तो यहां से अब हमारे पास क्या है, स्वप्रेरकत्व की बात कर ली है। अब हमको निकालना है एक लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व। भैया लिख लो अभी काम के लिए, अभी इसको हम सॉल्व कराते हैं कि एक लंबी परिनालिका का जो स्वप्रेरकत्व होता है वो कितना होता है, एल कैपिटल एल बराबर mu naught N square, okay, mu naught N square I A, mu naught N square I A. ये स्वप्रेरकत्व गुणांक हुआ करता है किसी एक लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व। चलिए, सॉरी ये एल ए है, आई आई ए नहीं है, ये एल ए है, आई नहीं बचता है इसमें, ओके एल बचता है। ठीक है, स्वप्रेरकत्व। अभी मैंने स्वप्रेरकत्व आपको बता दिया। अभी मैं इसके बाद आपको बताऊंगा अन्योन प्रेरकत्व। अन्योन प्रेरकत्व क्या है। जब हम अन्योन प्रेरकत्व पढ़ लेते हैं तो हमको स्वप्रेरकत्व और अच्छा समझ में आ जाता है। तो अन्योन प्रेरकत्व क्या है भैया, ये भी सुन लो। आपके पास अभी तक एक कुंडली थी और एक कुंडली में ही फ्लक्स के परिवर्तन की वजह से विरोधी विद्युत वाहक बल ने जन्म ले लिया विपरीत दिशा में। अब मान लीजिए कि एक कुंडली के ऊपर कोई दूसरी कुंडली लिपटी हुई है और ऐसी लिपटी हुई है कि टच नहीं है, मतलब दोनों के धागों में क्या लगा है, इंसुलेशन मटेरियल लगा हुआ है, विद्युत रोधन किया गया है, जिसके कारण इधर का धागा उधर के धागे से फिजिकली टच नहीं है। जैसे कि आप अपने हाथों को लेमिनेशन करके अपने किसी दूसरे दोस्त से हाथ मिलाएँगे तो दोनों दोस्तों के हाथ तो मिलेंगे मगर उनमें फिजिकली कोई कनेक्शन नहीं होगा। एक हाथ की बैक्टीरिया दूसरे हाथ में नहीं आएगी क्योंकि दोनों के ऊपर लेमिनेशन है। तो ऐसे ही अगर आप यहाँ से करंट भेजेंगे और करंट में बदलाव होगा, मतलब D I by D T होगा, तो इधर से जो बनने वाला फ्लक्स में परिवर्तन होगा वो फ्लक्स में परिवर्तन दूसरी कुंडली में भी बद्ध हो जाएगा। बोलो भाई बच्चों, बताओ सही बात की गलत बात? पहली कुंडली में जो फ्लक्स परिवर्तित होगा वही फ्लक्स का परिवर्तन दूसरी कुंडली में बधित होगा कि नहीं होगा? बोलो।
सर आइडल होगा सर।
क्या
आदर्श स्थिति में पूरा
नहीं? यहाँ अभी तो मैं जो दिखा रहा हूं आपको आदर्श ही दिखा रहा हूं, है ना। हम ये नहीं कह रहे हैं कि पूरा गया कि नहीं गया, जितना भी गया अभी देख करके ये सोच के बात करो कि आपको कुछ नहीं आता है प्रणालिका के बारे में। तो उस स्थिति में यहां से जितना फ्लक्स जाएगा तो उससे यदि कुछ भी फ्लक्स बधित है तो वो भी बदलाव होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
तो पहली कुंडली में भी बदलाव हुआ तो इस कुंडली का भी ईएमएफ जनरेट हुआ, E1 मान लो इसको, या इसको E1 ले लिया, और वही फ्लक्स या उससे कुछ थोड़ा फ्लक्स, कम फ्लक्स दूसरी कुंडली में गया, और जरूरी यह है कि वो भी बदल रहा था, तो उस कुंडली में भी एक नया विद्युत वाहक बल जन्म ले लिया और वो कहला गया E2। ठीक है ना। तो इस घटना को कि बैंड बज रहा हमारे घर में और मजे ले रहा पड़ोसी। अभी क्या हो रहा था, स्वप्रेरणा में बैंड भी हमारा और मजे भी हमारे, बट अभी क्या है भाई साहब, बदलाव हमारी कुंडली का, धारा का, और विद्युत वाहक बल दूसरे के यहां बन रहा है। तो इस घटना को बोलते हैं अन्योन प्रेरण। क्या बोलते हैं इसको? अन्योन प्रेरण। और जो पूरा का पूरा ट्रांसफार्मर होता है वो अन्योन प्रेरण पर ही काम करता है, क्योंकि प्राथमिक कुंडली में फ्लक्स का बदलाव होता है और वही प्राथमिक कुंडली का जो फ्लक्स होता है बदलता हुआ, ये देखो इस तरीके की कुंडली होती है, ये प्राथमिक कुंडली हुआ करती है और ये द्वितीय कुंडली हुआ करती है। यहाँ पर आप प्रत्यावर्ती धारा स्रोत लगाते हैं तो फ्लक्स बदलता है, यही फ्लक्स का बदलाव चुंबकीय पदार्थ को होते हुए इसके अंदर जाता है। जब यहाँ का फ्लक्स बदलेगा <coughs> जब यहाँ का फ्लक्स बदलेगा तो यहाँ का भी फ्लक्स बदलेगा, अतः यहाँ पर भी एक विद्युत वाहक बल बनेगा E1 और यहाँ पर भी विद्युत वाहक बल बनेगा E2। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
हाँ, कुछ परिस्थितियाँ बनाई जाती हैं कि E1 कम होता है, विद्युत वाहक बल इधर वाला कम होता है, इधर वाला ज़्यादा होता है। जब आउटपुट वाला यानी कि निर्गत विभव ज़्यादा हो तो उसको बोलते हैं ऊंचाई ट्रांसफार्मर, मतलब स्टेप अप। और कुछ परिस्थितियाँ होती है जिसमें इधर वाला ज़्यादा हो जाता है और आउटपुट वाला कम हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं स्टेप डाउन, यानी कि अपचाई ट्रांसफार्मर। तो कुल मिलाकर के कौन सी घटना है? यदि प्राथमिक कुंडली में, यदि प्राथमिक कुंडली में धारा या चुंबकीय फ्लक्स का परिवर्तन किया जाए तथा उससे संबंधित द्वितीयक कुंडली में भी धारा या चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन होने से एक प्रेरित विद्युत वाहक बल आ जाए तो इस घटना को बोलते हैं अन्योन प्रेरण। इस घटना को बोलते हैं अन्योन प्रेरण। ठीक, बोलो क्लियर है बच्चों?
Yes sir.
अगर खुद की कुंडली में विद्युत वाहक बल जन्म ले ले तो स्वप्रेरण, अगर पड़ोसी की कुंडली में विद्युत वाहक जन्म ले ले तो अन्योन प्रेरण। बट याद रहना चाहिए कि पड़ोसी की कुंडली में विद्युत वाहक बल जन्म तो लेगा, मगर जो फ्लक्स किसका होगा? फ्लक्स प्राथमिक कुंडली का ही होगा। इसलिए परिवर्तन प्राथमिक कुंडली में होगा, परंतु प्राथमिक कुंडली का ही फ्लक्स दूसरे कुंडली में जाके बधित हो जाएगा। अतः प्राथमिक में परिवर्तन होगा तो द्वितीयक में भी परिवर्तन होगा। हाँ, अब ये बात अलग है कि सर कितना फ्लक्स बाधित होगा, क्या पूरा होगा, थोड़ा होगा, है ना? तो वो पूरे थोड़े का विषय एक अलग बात है, उसके लिए हम लोग पूरे थोड़े के लिए एक अलग डेरिवेशन है जिसका नाम होता है युग्मन गुणांक। युग्मन गुणांक एक अलग चीज होता हुआ करती है ना, उसको पढ़ेंगे थोड़ी देर में, पर फिलहाल समय है डेरिवेशन करने का। आइए करते हैं स्वप्रेरकत्व का डेरिवेशन। ये देखिए, स्वप्रेरकत्व को समझाइए, है ना, और इसका मात्रक लिखते हुए किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व किन किन बातों पर निर्भर करता है। तो स्वप्रेरण का अर्थ क्या है? स्वप्रेरण लघुत्तरीय प्रश्न क्रमांक तीन देखिए। तो स्वप्रेरण कल मैंने बता दिया आपको कि यह एक घटना है। स्वप्रेरकत्व phi equal to L I, I बराबर एक ले लीजिए तो फाई का मान एन हो जाएगा। तो आंकिक रूप से जो कुंडली में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स होता है, जब एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो उसको स्वप्रेरक। दूसरी परिभाषा फैराडे के विद्युत चुंबकीय नियम से फाई बराबर डी फाई ई बराबर D phi by D T रख दिया, सब कुछ कर दिया, D I by D T का मान एक रख दिया तो ई की वैल्यू आ गई कितनी, माइनस एल।
अतः किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व आंतरिक रूप से प्रेरित विद्युत वाहक बल के तुल्य होता है, जबकि कुंडली में, कुंडली की धारा में परिवर्तन की दर इकाई होने पर उत्पन्न होता है। इसका मात्रक हेनरी है और यह निम्न बातों पर निर्भर करता है किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व। अब भैया ये कहाँ से आ गया, किन बातों पर निर्भर करता हमें कहाँ से पता? तो आपको जो हम डेरिवेशन बताए हैं स्वप्रेरकत्व का, mu naught N square small N square L A जो लिखा था हमने, mu naught small N square L A, वहाँ से तो पीछे एक बार मैं लिख देता हूँ, ये लो भैया, mu naught small N square L और ए। यहाँ से पता चलता है कि किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व किन किन बातों पर निर्भर करता है। नंबर वन, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, ये देखो भैया क्षेत्रफल पर बढ़ाओगे तो फेरों की संख्या पर, फेरों की संख्या पर निर्भर करेगा। क्रोड की आपेक्षिक चुंबकशीलता पर, अगर आपके पास हवा है कुंडली के अंदर तो क्या यूज होगा, म्यू नॉट यूज होगा। अगर मान लो क्रोड के अंदर आपने नर्म लोहा रख दिया है अंदर में, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, एल म्यू नॉट अकेला नहीं आएगा, फिर इसके बाद आएगा म्यू नॉट म्यू आर, क्योंकि माध्यम की चुंबकशीलता जो होती है वो होती है म्यू नॉट म्यू आर, और माध्यम की चुंबकशीलता हवा की चुंबकशीलता से ज़्यादा होती है, इसलिए स्वप्रेरकत्व बढ़ जाएगा। बोलो ये पॉइंट एकदम क्लियर है कि नहीं है?
Yes sir.
ओके चलिए तो ये हो गया। अब इसके बाद इसका डेरिवेशन कराते हैं कि किसी लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है एग्जाम के लिए, नोट कर लीजिए वी आई एम पी। आइए देखते हैं किसी लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व किस प्रकार डेवलप होगा। देखो भैया, मन में फीलिंग क्या बिठा लो, मन में फीलिंग है हमारे पास जो फाई इक्वल टू होता है भैया L I, phi equals to हुआ करता है कितना, एल आई। तो ये हमारे पास एक पार्ट तो हमारे पास ये हिस्सा है ही है, हमको फ्लक्स निकालना है। क्या निकालना है हमको, फ्लक्स किसका, परिनालिका के अंदर का। और फ्लक्स का फॉर्मूला मैंने कल क्या पढ़ाया था, फ्लक्स का फॉर्मूला कल मैंने पढ़ाया था phi is equal to B A cos theta. Flux is equal to phi equal to B dot A बताया था, या ओपन करने पर phi is equal to B into A into cos of theta, ये मैंने बताया था। और आज हम ये किसके लिए कर रहे हैं, आज हम ये कर रहे हैं एक कॉइल के लिए। कॉइल को परिनालिका भी बोलते हैं, तो भैया परिनालिका के लिए कर रहे हैं। मजे की बात देखो, परिनालिका के अंदर जो बी होता है वो कितना होता है, परिनालिका के अंदर जो बी हुआ करता है, चुंबकीय क्षेत्र होता है, वो हमने विद्युत क्षेत्र का प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव में एम्पियर सर्कुटल लॉ का इस्तेमाल करके निकाला था, और बी इक्वल टू होता है mu naught small N I.
B equal to mu naught small N I, ये होता है चुंबकीय क्षेत्र। डन। एक बात, B equal to mu naught small N I, small N क्या होता है? स्मॉल एन का मतलब हुआ करता है कुल फेरे बटे कुल लंबाई, तो ये बी हो गया। ठीक, एरिया, कुंडली का एरिया, वृत्ताकार कुंडली का area pi R square A होता है, तो कुंडली का एरिया अपन बी की जगह बी रख दिया, ए की जगह ए रख दिया, और कॉस थीटा। देखो भाई, कुंडली का जो चुंबकीय क्षेत्र है वो इधर से जा रहा है, ऐसा जा रहा है, और जो अंदर इसका जो स्पर्श वो अनुप्रस्थ काट बनेगा वो क्या बनेगा, वृत्ताकार बनेगा। तो वृत्ताकार का अनुप्रस्थ काट का जो दिशा जाएगा, जो सदिश जाएगा, वो भी कैसा जाएगा, वो भी ऐसा जाएगा। तो बी और ए दोनों के बीच का कोण कितने डिग्री हो जाएगा, जीरो डिग्री हो जाएगा, और कॉस जीरो का मान कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसलिए फाई बराबर होगा बी इंटू ए, क्योंकि कॉस जीरो का मान कितना हो गया, वन। तो बी कितना निकल आया, mu naught N I into A, ये अपना आ गया बी। बी सॉरी फ्लक्स आया है, ये मैंने फ्लक्स में रख दिया ना, ए भी तो रख दिया, तो ये मेरे पास बी था और बी में मैंने ए का गुणा कर दिया, तो ये मेरे पास टोटल किसका मान आ गया, फ्लक्स का मान आ गया। यस, ये मेरे पास फ्लक्स का मान आ चुका है। ठीक, और कितने फेरों का फ्लक्स है ये, ये मेरे पास एक फेरे का फ्लक्स है। जी हाँ, ये मेरे पास एक फेरे का फ्लक्स है। आओ देखते हैं कैसे। देखो यहां से समझो, ये लाइन लिखने की आवश्यकता नहीं है, हम जानते हैं कि परिनालिका के अंदर का चुंबकीय क्षेत्र एक समान होता है। मेन हमारी लड़ाई यहाँ से शुरू हो रही है। बच्चों देखो, सबसे पहले हमें फ्लक्स निकालना है, तो फ्लक्स का मान हमने पढ़ा है फाई इज इक्वल टू होता है एन बी ए। अगर फेरों की संख्या एन है तो एन बी ए और कॉस थीटा, लियो तुम्हारे लिए कॉस थीटा लिख देता हूँ। इस केस में थीटा बराबर कितनी डिग्री होता है, जीरो डिग्री, तो यहाँ पे फाई बराबर कुल फ्लक्स बराबर कितना आ गया बच्चों, एन बी ए, बिल्कुल सही। चलिए, तो फाई बराबर एन बी ए, ओके। अब ध्यान से देखो, कुल फेरों की संख्या कितनी है, एन। कहाँ के फेरे भैया, ये परिनालिका के ऊपर जो मैंने फेरे नहीं बनाए थे ये उसके फेरे हैं। हम्म, ठीक, ये फेरे अब मैंने बना दिए हैं। अब देखते हैं, देखो भाई एन बी ए, तो अपन जानते हैं स्मॉल एन इक्वल टू कितना होता है, कैपिटल एन अपॉन एल, तो कैपिटल एन कितना हो जाएगा, स्मॉल एन इंटू एल। तो फ्लक्स की वैल्यू निकाली गई, यहाँ पे वैल्यू पुट करके देखो, फ्लक्स बराबर कैपिटल एन की जगह कितना आएगा, एन एल, एन एल, बी की जगह क्या आएगा भैया, अभी पीछे लिखा था मैंने बी की जगह म्यू नॉट एन आई। ये देखो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता धारावाही परिनालिका के अंदर mu naught N I into, भाई क्या क्या यूज़ करना था, एन यूज़ करना था, बी यूज़ करना था, ए, ये ए यूज़ कर लिया, चलो ठीक है, तो ए भी अपन ने इस्तेमाल कर लिया। अब, अब क्या कर सकता हूँ मैं यहाँ पे, देखो अब एन की वैल्यू आप जो है पुट कर दो, तो एन की वैल्यू, स्मॉल एन की वैल्यू क्या होती है, एन अपॉन एल, तो phi is equals to small N एक बार, स्मॉल एन दो बार, तो दो बार हो जाएगा मतलब स्मॉल एन का स्क्वायर, स्मॉल एन का square mu naught I A और क्या है भैया, एल है। देखो सब कुछ इस्तेमाल हो गया। So phi is equals to N का square capital N square upon L square mu naught I A L. एक एल से एक एल क्या कर दो, कैंसिल, तो फाई बराबर कितना आ गया, mu naught N square I A upon L. ये आपके पास आ गया है फाई का मान। अब आप जानते हैं फाई इक्वल टू कितना होता है, एल आई, ठीक है ना। तो इतने से पार्ट को हम सॉल्व करेंगे, phi equal to L I, ये वाला पार्ट। चलिए अब आप जानते हैं कि फाई इक्वल टू कितना होता है, एल आई, तो यहाँ से L I equal to mu naught N square I A upon क्या, स्मॉल एल। आई से आई का मान कैंसिल हो गया, स्वप्रेरकत्व तो आपके पास आ गया है mu naught N square A upon L. ये कैपिटल एन के पदों में है, और अगर आप चाहें इसको तो स्मॉल एन के पदों में भी लिख सकते हैं। कैसे, स्मॉल एन बराबर होता है कैपिटल एन अपॉन एल, तो कैपिटल एन बराबर हो जाएगा स्मॉल एन एल, तो चलो पलट देते हैं, mu naught small N L मतलब N square L square A upon L, एक एल से एक L cancel, answer mu naught N square A L. ये क्या आ गया, स्वप्रेरकत्व गुणांक आ गया, और यही चैप्टर की शुरुआत में लिखा हुआ था, वहां पे दिखा देता हूं मैं आपको एक बार। ये देखिए mu naught N square A L या एल ए, तो ये हो गया हमारे पास एक लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व गुणांक कह लो या स्वप्रेरकत्व कह लो। बोलो ठीक है, समझ में आ गया अच्छे से?
Yes sir.
चलिए तो एक बार इसको दो मिनट का टाइम लीजिए और अपनी कॉपी में जल्दी से ये डेरिवेशन बना लीजिए, क्योंकि एग्जाम में इसका तो आना मेरे को पक्का ही लग रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, ऑलमोस्ट हर बार आता है। चलो जल्दी से दो मिनट का टाइम लो, मेन मेन टॉपिक एक बार अपनी कॉपी में लिख लो।
एक लाइन इसमें एक्स्ट्रा दी गई है कि अगर परिनालिका के अंदर की क्रोड की चुंबकीयशीलता म्यू हो, मतलब हवा के स्थान पर आप अगर किसका इस्तेमाल करें, माध्यम का इस्तेमाल करें, तो म्यू नॉट की जगह म्यू आ जाएगा और उस समय जो फॉर्मूला बनेगा वो बनेगा म्यू नॉट की जगह mu N square A upon L. तो ये भी फॉर्मूला है और दोनों फॉर्मूले याद रख सकते हैं आप। बेहतर है कि आप वो वाला फॉर्मूला याद कर लें, mu naught N small N square है ना, एल ए, ये ज़्यादा अच्छा लगता है। Capital L equals to mu naught N square small L into A. ये आरामदायक फार्मूला है, इसको थोड़ा सा अच्छे याद हो जाता है। अब यहाँ से बिल्कुल क्लियर हो रहा है कि परिनालिका किन किन बातों पर निर्भर करती है। फेरों की संख्या पर, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर बढ़ेगा तो बढ़ेगा, फेरों की संख्या पर, परिनालिका की लंबाई पर और परिनालिका के कोर की चुंबकशीलता पर, और ये आपके पास में एल का डेरिवेशन जो हमने कर दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अब जो क्वेश्चन है उस पर बात कर लेते हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन यहाँ पे अभी मुकुल ने पूछा है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, समझाइए कि लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुकूल है। लेंज का नियम जो है कल मैंने बताया था, लेंज का नियम था कि प्रेरित विद्युत वाहक बल या प्रेरित धारा की दिशा सदैव इस प्रकार होती है कि वह प्रेरित विद्युत वाहक बल की उत्पत्ति का विरोध करे या फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करे। ये कल कंसेप्ट आया था। देखिए अब क्या है, जब चुंबक के उत्तरी ध्रुव को कुंडली के किसी तल के पास लाते हैं तो लेंज के नियम के अनुसार कुंडली का वह तल उत्तरी ध्रुव बन जाता है। भैया जैसे ही तुम कुंडली के पास में लेके आओगे तो कुंडली का वह तल जो उसके समीपस्थ होगा वह उत्तरी ध्रुव बन जाएगा। अतः चुंबक और कुंडली के मध्य प्रतिकर्षण बल कार्य करने लगता है। तो ये बात तुम्हारी बिल्कुल सही है, मतलब बहुत ज़्यादा डिटेल में जाकर के ये सवाल तुम पूछ रहे हो, बहुत प्रश्न पूछ रहे हो कि टाइम लैगिंग की बात हो रही है, टाइम की, कि सर जैसे हम ये चुंबक है और ये कुंडली है, <clears throat> ठीक भाई, थोड़ा सा करंट <clears throat> थोड़ा सा आप फ्लक्स में परिवर्तन करोगे, हल्का सा, कितना? मान लो पहले फ्लक्स था इससे तीन और फ्लक्स बढ़ के हो गया चार। इतने परिवर्तन में ही कुंडली को पता चल जाएगा कि फ्लक्स परिवर्तित हुआ है और यहाँ पर कैसा परिवर्तित हुआ है उस हिसाब से पोलैरिटी जनरेट हो जाएगी। नॉर्थ है तो नॉर्थ और साउथ है तो साउथ। इतने ही परिवर्तन में कुंडली को पता चल जाएगा। तो ऐसा मत समझिए कि जब आप पूरा का पूरा मैग्नेट ले आएँगे तब ये परिवर्तन पता चलेगा। पहला फ्लक्स गया और कुंडली को पता चल गया। आगे, अतः चुंबक और कुंडली के मध्य प्रतिकर्षण बल कार्य करने लगता है। तो भैया अब नॉर्थ तो डेवलप हो गया, अब आगे आपको अपना बल बढ़ाना पड़ेगा और बल बढ़ेगा तो कार्य बढ़ेगा। प्रतिकर्षण के विरुद्ध चुंबक को कुंडली के पास लाने में कार्य करना पड़ता है। यही यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा अर्थात प्रेरित धारा के रूप में परिवर्तित हो जाती है। इस स्टेटमेंट को लेकर के आप परेशान हैं। और यही विद्युत ऊर्जा अर्थात प्रेरित धारा के रूप में परिवर्तित हो जाती है। आप ये ना सोचें कि ये परिवर्तन यहाँ से शुरू हुआ है जब कार्य हो चुका। ये परिवर्तन उसी सेकंड से शुरू हो गया जब आप कार्य कर रहे थे। उस स्टेटमेंट पे मत जाइए, ये परिवर्तन यहीं पर विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन शुरू हो गया था जब आपने पहला फ्लक्स बदला था। यस,
Clear sir.
क्लियर ना?
Sir.
हाँ, वो अब बुक की लैंग्वेज रहती है बेटा, वो लोग भी ऐसे ही काम चलाऊ टाइप लिख देते हैं और ये तो इसलिए उसको देख करके परेशान ना हो। पहले ही मोमेंट से जैसे ही पहला फ्लक्स अंदर गया वैसे ही विद्युत ऊर्जा का कन्वर्जन शुरू हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। समतलाकार वृत्तीय कुंडली के स्वप्रेरकत्व हेतु व्यंजक स्थापित करना। भाई साहब तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो समतलाकार वृत्तीय कुंडली, अभी अभी मैंने आपको फॉर्मूला पढ़ा दिया, स्वप्रेरकत्व का फॉर्मूला पढ़ाया मैंने, देखिए phi equals to L I तो होता है। अब ये वृत्तीय कुंडली के लिए फाई का मान लिख लीजिए, तो phi equals to N B A, phi equals to N B A. अब देखो भैया वृत्तीय कुंडली में फेरों की कुल संख्या आता है, बस इसमें ये नहीं आता प्रति एकांक लंबाई। तो वृत्तीय कुंडली के फेरों की कुल संख्या, मैंने आपको जब पुराना डेरिवेशन कराया था तो मैं फेरों की संख्या को कैपिटल एन लेता था, क्योंकि स्मॉल एन का मतलब होता है प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या। तो मैं फिर से यहाँ पे कैपिटल एन ही लूँगा। भाई ये कुल फेरे हैं ना, कुल फेरे कैपिटल एन, बी और ए। और वृत्ताकार कुंडली में बी और ए के बीच का एंगल कितने डिग्री होता है छत्रपाल? Zero degree. देखो याद आया,
Yes sir.
जहाँ बी वहाँ ए, तो भैया एंगल कितने डिग्री? Zero degree. तो B A cos zero, cos zero का मान कितना हो गया वन, तो फाई बराबर एन बी ए। बोलो यस की नो?
चलो एन जिंदाबाद, बी का मान रख दो, यस बी का मान होता है mu naught N I upon two R. वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र mu naught N I upon two R A pi R square, R से आर कैंसिल, ठीक है ना। फाई का मान कितना होता है एल आई, तो एल आई बराबर म्यू नॉट एन का स्क्वायर, एक एन दूसरा एन आई और क्या आर और क्या नीचे बचेगा टू, सब छोड़ दो, आई से आई काट दो, आंसर आ गया एल का mu naught pi N square R by two. ये है स्वप्रेरकत्व वृत्ताकार कुंडली का। बोलो क्लियर?
Yes sir.
और किन बातों पर निर्भर करता है वो दिख ही रहा है, है ना। माध्यम की निरपेक्ष चुंबकशीलता पर या माध्यम की माध्यम की निरपेक्ष चुंबकशीलता पर, ठीक है। और दूसरा <clears throat> अरे भैया माध्यम की में निरपेक्ष मत लगाओ, सीधे माध्यम की चुंबकशीलता, क्योंकि अगर आप माध्यम रखोगे तो यहाँ पर जो आएगा म्यू आ, म्यू आ जाएगा, नहीं तो वायु या निर्वात की निरपेक्ष चुंबकशीलता। फेरों की संख्या पर एन पर निर्भर कर रहा और कुंडली की त्रिज्या पर भी निर्भर कर रहा है। सही, डन, यस। अब लास्ट डेफिनेशन पढ़ा देता हूं मैं अन्योन प्रेरकत्व की परिभाषा। पहले देख लीजिए अन्योन प्रेरकत्व क्या है। तो ये आपके पास में एक कुंडली है जिसका नाम है प्राथमिक कुंडली, और इसके बाजू में ये मैंने द्वितीय कुंडली रख दी है। ये देखिए, ये प्राथमिक कुंडली है और ये द्वितीय कुंडली। मैंने प्राथमिक कुंडली से कोई धारा भेजी आई, धारा के परिणाम स्वरूप क्या जनित हो जाएगा, फ्लक्स जनित हो जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि फ्लक्स बदलेगा, मैंने ये कहा है कि फ्लक्स बद्ध हो जाएगा, क्योंकि फाई प्रोपोर्शनल टू आई, जहां धारा है वहां फ्लक्स है, तो फ्लक्स हो जाएगा। अब देखिए फ्लक्स का कुछ हिस्सा किससे बंधा हुआ है, बंधा हुआ है द्वितीय कुंडली से, सेकेंडरी कुंडली से। ये कॉइल वन है और ये कॉइल टू है। <clears throat> तो फ्लक्स का कुछ हिस्सा सेकेंडरी कुंडली से बंधा हुआ है, और अगर आप प्राथमिक कुंडली में धारा बढ़ाएंगे, इसमें अगर आप धारा बढ़ाओगे तो दूसरी कुंडली में भी फ्लक्स का मान बढ़ता जाएगा, क्योंकि इधर भी फ्लक्स बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली वहां भी बढ़ेगा। तो मैं इनडायरेक्टली क्या कह सकता हूं, मैं इनडायरेक्टली लिख सकता हूं कि फाई ऑन टू दूसरी कुंडली का फ्लक्स प्रोपोर्शनल टू पहली कुंडली की धारा I one, phi two upon I one. So phi two is equals to M I one. दूसरी कुंडली का फ्लक्स बराबर एम, एम कहलाता है स्वप्रेरण, सॉरी अन्योन प्रेरकत्व, एम कहलाता है कुंडली का अन्योन प्रेरकत्व। और जो अन्योन प्रेरकत्व होता है वो किसी एक कुंडली की प्रॉपर्टी नहीं है। अन्योन प्रेरकत्व इन दोनों के जोड़े की प्रॉपर्टी है, क्योंकि ये दोनों जोड़े में बैठी हुई हैं तभी अन्योन प्रेरकत्व पैदा हुआ है। तो अन्योन प्रेरकत्व इनके जोड़े की प्रॉपर्टी है, जोड़े की विशेषता है। सो फाई टू बराबर M I one, so M equal to phi two upon I one. Yes, घटना क्या है? अगर किसी प्राथमिक कुंडली से धारा में परिवर्तन या फ्लक्स में परिवर्तन किया जाए तो उसके नेबरिंग कंडीशन में यानी पड़ोस में बैठी हुई दूसरी कुंडली से भी फ्लक्स का परिवर्तन होता है और उसमें फ्लक्स में परिवर्तन होने की वजह से प्रेरित विद्युत वाहक बल पहली कुंडली में तो जन्म लेगा ही मेरे बच्चों, दूसरी कुंडली में भी जन्म ले लेगा। श्री क्लास में हो?
Yes sir.
दूसरी कुंडली में भी जन्म ले लेगा। तो बैंड बज रहा पहले घर में और डांस हो रहा दूसरे घर में, इसको बोलते हैं अन्योन प्रेरण। इस घटना को बोलते हैं अन्योन प्रेरण और ये कहलाएगा अन्योन प्रेरकत्व। एम कहलाता है अन्योन प्रेरकत्व। अब आइए अन्योन प्रेरकत्व की परिभाषा देख लेते हैं। यहां से एम बराबर आपने देख लिया phi two upon I one. अगर I one का मान कर दो एक एम्पियर, I one का मान कितना कर दो एक एम्पियर, तो भैया एम बराबर कितना हो जाएगा फाई टू अपॉन वन, यानी एम बराबर फाई टू। बन गई परिभाषा। यदि प्राथमिक कुंडली में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित की जाए तो द्वितीयक कुंडली के साथ जो फ्लक्स बधित होता है उस फ्लक्स के गणितीय मान को कहते हैं दोनों कुंडलियों का अन्योन प्रेरकत्व। क्योंकि अन्योन प्रेरकत्व कोई अकेले की प्रॉपर्टी नहीं है। अन्योन प्रेरकत्व तब परिभाषित होगा जब दोनों ही कुंडलियां आएंगी। सो फिर से बोलूंगा परिभाषा, m बराबर कितना पढ़ा अपन ने भाई साहब, अभी अपन ने पढ़ा फाई बराबर फाई टू बराबर एम आई वन। तो I one का मान अगर एक एम्पियर कर दो, अगर प्राथमिक कुंडली से एक एम्पियर की धारा बहाई जाए तो फाई टू बराबर एम हो जाएगा। तो द्वितीय कुंडली के साथ बधित फ्लक्स का गणितीय मान किसके बराबर होता है? अन्योन प्रेरकत्व के बराबर होता है। मतलब फीलिंग को पकड़ो, अगर दो कॉइलों का अन्योन प्रेरकत्व ज़्यादा होगा तो दूसरी कुंडली से बंधने वाला फ्लक्स उतना ही ज़्यादा होगा। अगर अन्योन प्रेरकत्व कम होगा तो फाई टू कम होगा, और अगर अन्योन प्रेरकत्व ज़्यादा होगा तो फाई टू ज़्यादा होगा। परिभाषा पे आते हैं, ये देखिए। यदि प्राथमिक कुंडली से धारा आई प्रवाहित करने पर द्वितीय कुंडली से बद्ध फ्लक्स फाई टू हो, भैया मैंने तो प्राथमिक कुंडली की धारा I one ले ली, द्वितीय कुंडली का फ्लक्स फाई टू ले लिया, तो phi two proportional to I one, phi two बराबर एम आई वन। आप कंफ्यूज बिल्कुल ना हो, इसलिए मैंने दो और एक का निशान इस्तेमाल कर लिया। यहाँ एम एक नियतांक है जो दोनों कुंडलियों, देखो दोनों दोनों कुंडलियों में फेरों की संख्या द्वितीय कुंडली का क्षेत्रफल और माध्यम पर निर्भर करता है। ये कब आएगा? जब डेरिवेशन करेंगे तो दिखाऊंगा। इन इसे दोनों कुंडलियों का अन्योन प्रेरकत्व या अन्योन प्रेरण गुणांक कहते हैं। यदि आई का मान एक हो तो समीकरण एक से फाई बराबर एम। अतः दोनों कुंडलियों के अन्योन प्रेरकत्व का आंकिक मान द्वितीय कुंडली से बद्ध उस चुंबकीय फ्लक्स के बराबर होता है जो उस समय उत्पन्न होता है जबकि प्राथमिक कुंडली में एकांक धारा प्रवाहित की जाती है। मतलब जिस समय I one बराबर वन एम्पियर लोगे बच्चों, और उस समय जो फाई टू होगा वो किसके बराबर होगा? एम के बराबर होगा। यस, चलिए ये हो गया। दूसरी परिभाषा भी देख लेते हैं। दूसरी परिभाषा ये है, लेंज के नियम से या फैराडे के नियम से, द्वितीय नियम से बनेगी। आप जानते हैं E इक्वल टू होता है <clears throat> E is equal to minus of d phi by d t. E is equal to तो minus D by D T, और फ्लक्स आपने कितना निकाला है? दूसरी कुंडली के फ्लक्स की बात हो रही है, तो दूसरी कुंडली के ईएमएफ की भी बात करो, बहुत अच्छे से समझो भैया। ई टू चल रहा है और यहाँ फाई टू चल रहा है, देख लीजिए, क्योंकि जब फ्लक्स दूसरे का परिवर्तित होगा तो विद्युत वाहक बल भी दूसरे का ही होगा। तो E two proportional to, sorry equal to minus of d by D T, और फाई टू अभी अभी कितना पढ़ाया मैंने, एम आई वन, तो यहाँ पे एम और यहाँ पे I one, तो E two is equal to minus का एम, बाहर आगे कांस्टेंट है एम, और D I one upon D T. लो, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला।
क्या है ये? ये जो E2 आ रहा है, ये पहली कुंडली के परिवर्तन के कारण दूसरी कुंडली में उत्पन्न हुआ विद्युत वाहक बल है। E2 E1 तो पढ़ ही चुके, उल्टी डायरेक्शन में होता था, और ये E2 है, इसे बोलते हैं अन्योन प्रेरित विद्युत वाहक बल। इसे बोलते हैं अन्योन प्रेरित विद्युत वाहक बल। और इस घटना को बोलते हैं पहली कुंडली में करंट में परिवर्तन के कारण दूसरी कुंडली में विद्युत वाहक बल का जन्म लेना कहलाता है अन्योन प्रेरण। अन्योन प्रेरण, अन्योन का मतलब होता है पड़ोस, म्यूचुअल, म्यूचुअल। पड़ोस वाले को आपने पेर दिया, प्रेरित प्रेरित कर दिया, तो इसको बोलते हैं अन्योन प्रेरण। जब आपकी हरकतों से पड़ोस वाला परेशान होने लग जाए तो इसको बोलते हैं अन्योन प्रेरण, समझने के लिए। तो E2 बराबर M D I one upon D T, हम परिभाषा बना लेते हैं। देखिए, अगर D I one upon D T equal to one ampere per second, अगर प्राथमिक कुंडली से धारा का जो परिवर्तन है, अगर हम इसको ले लें कितना, वन एम्पियर पर सेकेंड, तो E2 बराबर कितना होगा, M, और माइनस इधर चला जाएगा। <clears throat> पुट कर दीजिए, यहाँ पे वन रख देंगे तो m बराबर कितना आ जाएगा, माइनस ई टू। मतलब किसी दो कुंडलियों का अन्योन प्रेरकत्व विद्युत वाहक बल की वह मात्रा है द्वितीयक कुंडली के ऊपर आने वाले विद्युत वाहक बल की। E2 की बात चल रही है, E2 की वह मात्रा है जो कि तब उत्पन्न होती है जब प्राथमिक कुंडली से धारा परिवर्तन की दर कितनी होती है, एक एम्पियर पर सेकेंड। जी हाँ, अब परिभाषा बन जाती है, ये देखिए पुट कर दिया, यहीं पर आ गए, E बराबर माइनस एम। परिभाषा पढ़ेंगे, अतः दो कुंडलियों का अन्योन प्रेरकत्व तो आंकिक रूप से द्वितीयक कुंडली में प्रेरित उस विद्युत वाहक बल के बराबर होता है। जी हाँ, M बराबर क्या होता है, माइनस ई के, और कौन सा माइनस ई, ई टू, मेरी नज़र में ई टू। द्वितीय कुंडली में प्रेरित उस विद्युत वाहक बल के बराबर होता है जो कि प्राथमिक कुंडली में धारा परिवर्तन की दर इकाई होने पर, भैया धारा परिवर्तन की दर क्या है, D I one upon D T, कितनी इकाई, बोले तो एक एम्पियर पर सेकेंड होने पर उत्पन्न होता है। मात्रक हेनरी, विमी सूत्र निकाल लो और कल पढ़ेंगे कि किन किन चीज़ों पर निर्भर करता है। तो जिन चीज़ों पे आज निर्भर कर रहा था स्वप्रेरकत्व, बिल्कुल उन चीज़ों पर भी निर्भर करेगा। बट आज आया था एन वन स्क्वायर और कल आ जाएगा एन वन एन टू, तो क्या आएगा, M equal to mu naught. आज आया था एन वन स्क्वायर तो कल आएगा एन वन एन टू और क्या L into A इन चीज़ों पे निर्भर करता है। तो किस पर निर्भर करता है देखो, फेरों की संख्या पर, ओके, <clears throat> फेरों की संख्या पर, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर और कोर के पदार्थ पर, ठीक है ना। तो इन चीज़ों पे डिपेंड करता है। आज आपका होमवर्क स्वप्रेरण और अन्योन प्रेरण में क्या अंतर है, इसको लिख करके लाइए और कोशिश करिएगा कि अगर आप अन्योन प्रेरण का भी डेरिवेशन कर लें तो बहुत आराम से हो जाएगा डेरिवेशन, कोई मुश्किल बात नहीं है। ये दिया है डेरिवेशन, देखिए जी, तो mu naught N one N two A upon L, अगर मैं इसको बदल दूंगा तो कर कल बदल दूंगा। चलो आज के लिए इतना ही, कंक्लूड करते हैं। बोलो ये सेकंड वाला पार्ट जो मैंने आपको समझाया, कहाँ गया कहाँ गया, ये आ गया। बोलो ये अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
क्लियर है एकदम?
Yes sir, आ गया आ गया।
ठीक है, बस तो यही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत ज़्यादा आता है। स्वप्रेरकत्व और अन्योन प्रेरकत्व में एक प्रश्न तो आपको बिल्कुल रखा रखाया मिलेगा इस चैप्टर से। अगर पाँच नंबर का डेरिवेशन देगा, चार नंबर का, तो स्वप्रेरकत्व अन्योन प्रेरकत्व आएगा, अदरवाइज फैराडे का लॉ, लेंज का नियम जिंदाबाद, बहुत इंपॉर्टेंट। फैराडे लॉ तो मतलब मान के चलो जितना इंपॉर्टेंट बायोट सेवर्ट लॉ है वैसा ही फैराडे लॉ है, रखा मिलेगा आपको एग्जाम में। चलिए आज के लिए धन्यवाद, इतना ही, नमस्कार।